सब्सक्राइब ध्यार्ति को साइन्स, कॉमर्स और आर्ट्स स्ट्रीम में से कोई एक चुनना होता है आज हम कॉमर्स को लेकर कई सवाल करेंगे हमारे साथ मौजूद है डॉक्टर नवल सिंग जी जो की डीन है भावा युनिवर्सिटी भोपाल के डॉक्टर नवल सिंग जी अपका बहुत अच्छा सब्जेक्ट लेकर के आप सौराज चैनल के माधियम से मैं सभी को बधाई देता हूं कि इस परकार के जो कारिकरम है अपने युवा सकती जो भारत का है उसमें उनके मार्क दर्शन में आप लोग बहुत बड़ा एक योगदान दे रहे हैं उनके फ्यूचर प्ला करता है आज कल गवर्मन इंवर्सिटिए भी कॉमन टेज़ लेकर करके उसको अद्मिशन की प्रोसेस करती है प्राइवेट इनिवर्सिटीइज भी आपने स्थर पे इसकी कॉमन टेज़् करती है यह डायरेक्ट आड्मिशन में परसेंटर्पे इसमें डिएडमिशन होता ह क्या इसके लिए कोई गवर्मेंट कॉलिज से पढ़ाई करना उचित रहेगा या फिर उपकी सी प्राइवेट उनिवर्सिटी से भी चात्र पढ़ाई कर सकते हैं सिक्षन बेवस्ता हैं जहां पर बेटर हो मेरा यह कहना है चाहे वो सास्की हो हो चाहे प्राइवेट हो निजी बिस्वेद द्याले से पढ़ना भी उतना ही ठीक है जितना कि गवर्मेंट बिस्वेद द्याले या गवर्मेंट कॉलिज से भी पढ़ना है जिसके करारें आज पुरे भारत वर्स में नीजी पिस्वेद्याले और नीजी महाविद्याले का एक परसार हुआ तो अगर बेटर सुविधा और बेटर सिक्षन विवस्ता प्राइवेट और नीजी पिस्वेद्याले और कॉलेजेज देती है तो दोनों से सिक्षण करहन कर सकते हैं beschäftigt कॉंमर्स की पढ़ाइज करने बाले छात्र जो छात्रा है रहतें उनके सामने एक सावाप रहता है कि इसमें बहसी का होगा अगर हम इसकी पढ़ाइज कर तो इसमें भवी स्का रहे का उनका कॉमर्स विसे एक ऐसा विसे है जो कि वानिज से रिलेटेड है वैपार से रिलेटेड है और वैपार की जितनी भी सुक्ष में चीजें होती है वो जैसे आपने बता है कि तेंद के बाद एक सब्जिक का चैन करना होता है वे स्टूरेंट को कि 11th में 12th में and then 1st year, 2nd year, 3rd year और taxation को लेकर के उसके हिसाब किताब जिसे अपन पैसों का जो लेन देन होता है वो पूरे transaction को यह लोग अध्यन करते है और पूरे transaction को 0.50 तक मतलब 50 पैसा तक calculation करने की बेवस्ता दी गई है और इसमें अलग-अलग हर label पर इसकी बेवस्ता है एक business के लिए जो account है financial account जिसमें 3 account बना जाते है जो अंतीम वर्स में financial year के end में जिसमें trading account, profit and loss account and then balance it यह बच्चा बना करके और बच्चा सीखता है जब तो किसी भी वैपा की company हो एक छोटा सा दुकानदार हो उस दुकान और बिजनेसमें को यह बता सकता है कि इस financial में आपके वैपार में कितना profit हुआ यह कितना loss हुआ लॉस हुआ तो किन कारणों से हुआ इसकी भी analysis करने की विवस्ता वानिज विवाग में दी गई है दूसरी चिस की इसमें ती प्रोफित एन बैलेंस इट तो यह तीनों ऐसा एकाउंट है जो कि हर स्टेट्स पे ग्रोश प्रोफित निकालता है वैपारी कि आप इसमें से इंडारेक्ट एक्सिंस माइनस करके नेट प्रोफित निकालता है जिस पर गवर्मेंट को टेक्स देना होता है इसा ने इंकम जो जी एस्टी का रूप ले लिया बैलेंस इट से किसी भी बिजनेसमें को उसकी फाइनेशियल पोजीशन को अपन बता सकते हैं कि आपकी लाइबिटीज कितनी है और एक ऐसे तो वार्नीच के जो विसे एक ऐसा है बहुत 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 रूप है और वैपार अगर जो प इनने सक्सेस्पूल काम कर पाएगा बिजनेसमें अपने आगे की फ्यूचर प्लान कर सकता हूँ कॉमर्स भी सेकेस्ट रूप कर सकते हैं दोनों सेक्टरों में बहुत सारे इसके जॉब की अपर्शिटीटीज है जो में एक एक करके बताऊंगा इनमें कोर्सिस क्या भी थ इसके बच्चा वोप आई लेता है साथ में इसकी हैर एक स्टडी है जिसे चार्टिट एक नाम से फेमस है वह तो एल के बेस पर गरिविशन की भी होता हूँ चार्टिट एक जो कि टॉपस्ट कॉमर्स के हाईयर पोस्ट तक जाता है जो कि पूरी टैक्सिशिन की और बिनन जो अपर रीड की एड़ी बोलेंगे, अगर कॉस्टिंग पर उसने नियंतरन कर लिया, तो आज जो कॉंपटीशन है मार्केट में, वो कॉंपटीशन को फेस कर सकता है, क्योंकि वो लागत पर अगर नियंतरन कर लिया, तो आगे वो अपनी प्रॉफिट को भी बहा सकता है, तो दूसरा work and cost accounting पर आ गई, उसके अलावा financial advisor की courses है, इसके अलावा अपने आज कल तो इन में job की opportunities की बात करें, कि अगर जनरल एक बीकॉम पास बच्चा भी, अगर उसकी command है, share, deventure और mutual fund, जो आपने अभी भारती है, समाज में देखा होगा, और करोना के समय के बाद, ल अगर लेवल पे ओपन हुआ था भारत में, और आज भी गिरहनिया भी भारत की अब share online trading कर रही है, mutual fund में पैसा लगा रहे है, तो commerce का student ही, जो बेटर एक आपको option बता सकता है, कि किस company के mutual fund लेना है, किस company का share सपने को लेना है, और कब बेचना है, तो ये एक job opportunities, commerce की student के को ग्यान दे सकता है, मारदर्सन दे सकता है, और अपनी earning कर सकता है, एक तो ये personal हो गई, job की opportunities की जहां तक आपने बताए, जैसे मैंने industrial cost account की, तो industry sector में, जहां जहां industry है, work and cost account अगर जिसको आता हूँ, वो बच्चा कर सकता है, इससे पहले मैंने financial account और final account के बारे में बात क करके भी, वो अपना जीवान यापन कर सकता है, ICW एक कोर्स होता है, जिससे कि company secretary के sector में जा सकता है, जो hire poster है, central government के तरफ से, जो चीज़े दी जाती है, वो company secretary commerce की बहुत opportunities है इस sector में, तो नए दिसा तो अभी, आपका mutual fund financial advisor के रूप में, बहुत बड़ा market है, जिसमें ये का कर सकते हैं, इसके अलावा teaching की अगर उसको रूशान है, तो section बेवस्ता है, और भारत में ये allied courses में माना जाता है, allied courses में जैसे आर से, science से, commerce है, और इनके बहुत सारी branches है, जैसे commerce के ये subject है, science में अगर जाएंगे, तो science में तो बच्चों को, एक common में ने समाज में देखा है कि B.C. Computer Science अगर बच्चा ले रहा है, तो B.C. Computer Science ले लिया या PCM Group से ले रहा है, जो पर चली थे, समाज में, लेकिन में, science का इतना विश्तरित रूप है कि आपको एक घंटे का कारिकरम इसके लिए करना होगा, और इसकी branches, life science से लेकर के agriculture, B.C. Agriculture Science भी अपने allied courses में आता है, अभी एक और चीज आई है, जो कि Indian Bar Council ने, DCI ने एक और चीज की है, कि 5 साल का integrated course किया है, जो B.A.L.L.B. के नाम से आपने सुना होगा, B.A.L.L.B. जो बच्चे करता है, 5 साल करेता है, और उसमें जब specialization की और जाता है, तो वो भी अपने जॉब, जो allied courses की अगर बात करें तो, तो वो allied courses में B.A.L.L.B. भी आगया, commerce भी आगया, arts के subject है, जो कि बहुत प्राचीन काल से अपने हाँ भारतिय संस्कृती की धरूहर है, एक तरह से arts, वही धरूहर आज भी बहुत प्रासंगिक है, आपने हिमाचल परदेश की अभी घटना देख रहे हैं, कि थोड़ सिबारी सोरी है, बहुत सारे पहारों का भुखलन हो रहा है, मकान गर रहा है, तो अगर जिग्रोफिकल स्टडी उसमें किया जाए, जिए जिसे कहते हैं, बच्चा उसमें जाएगा, उसकी जॉप के बहुत है, और आने वाले समय में यह जैसे जैसे यह प्राकृतिक प्रक तो कॉमर से गवर्मेंट में कोरको सी जॉप उने मिल सकते हैं, जिए गवर्मेंट जॉप आज से नहीं समय इसे पहले से भी जो वेक्ति चाहता है कि मेरा जॉप सुरक्षित रहे और एक भारतिय मानसिक्ता में भी देखी गई है कि जोब की स्गरोटी के साथ साथ अराम का जॉप चाहता है, तो इस कारण से भारतिय समाज के युवर्क और पहले से ये बेवस्ताथ लेखी गए कि गवर्मेंट साथ की जॉप की होती है, साथ की जॉप में महालेखा परिषद, आपने नाम सुना होगा, आपने का नाम सुना होगा, जो भारत सरकार दोरा पूरी सं सबसे ज़्यादा कॉमर्स की स्टूडेंट की डिमान होती है, क्योंकि ये एकाउंटिंग के साथ साथ बैंकिंग की जो ऑपरिशन है, उस पार्ट को भी सिखते हैं, क्यों इनकी सिलेबस में बैंकिक अपरिशन को भी दिखाई जाती है, तो बैंकिंग सेक्टर हो गई, अटा के जी एस टी लगाया है, तो जी एस टी डिपार्टमेंट में टैक्स का कालकॉलीशन किस परकार से की जाएगी, कॉमर्स की स्टूडेंट की वहाँ डिमान होगी, कॉमर्स एसा सबजेक्ट है, जो मैंने अभी बताया है, इसकील बेस सबजेक्ट है, और आज से नहीं बरसों से चलाया रहा है, और जब तक इस प्रत्वी पर बिजनेस होगा, उस जब तक ये कॉमर्स की स्टूडेंट की डिमान होगी, और अपने कुशन किया था कि गॉर्मेंट जॉब के लिए, तो गॉर्मेंट जॉब में जहां भी गॉर्मेंट संस्ताय है, चाहे वो गॉ कि देख रहे की बेवस्ता अगर करनी है, तो वहां कॉमर्स की स्टूडेंट की ही डिमान होगी, इसके अलावा प्राइविट सेक्टर तो उपन है, बिजनेस जितना जादा बढ़ेगा, उतनी जादा कॉमर्स की स्टूडेंट की डिमान बढ़ेगी, इसमें एक चीज कहना चाहूंगा, कि बच्चों को अपने इसमें इंटरेस्ट देखना होगा, और सब्जेक के कमांड देखना होगा, 11-12 में जो बच्चा कॉमर्स में लिया है, तो दो साल में बच्चे को अपने आप में वो चेक कर लेता है, कि मेरा निमरिकल जैसे एकाउंटिंग है, तो वो हम कितना स्ट्रोंग है, या थेओरिकल में, तो आगे चल करके जब कॉलिजिस में जाते हैं, तो जो आपने जैसे कॉशन किया, कि इसमें सब्जिक का चुनाओ कैसे किया जाए, जिसे स्पेशलाइशन किया जाता है, स्पेशलाइशन कहते है, टैक्शेशन और मनेजमेंट, दो ग्रूप होता है, आज कल करके इसमें और भी ब्रांचेश आगई समय के अनुसार, समय इसलिए हुआ कि रिटेल मनेजमेंट के सेक्टर में अगर काम कर रहे हैं, तो इसमें फाइनेंस के अगर सेक्टर में काम कर रहे हैं, वीकॉम ओनर्स के नाम से एक कोर्स बनाया गय और इसमें और भी इसकी ब्रांचेश आए, तो सब्जिक का चुनाव करते समय, बच्चे को सबसे पहले अपनी कमान और अपनी इंटरेस को ल करके सब्जेक को कर्ना होगा, और इसके बच्चों के बद बहुत सारे ऐसे ऑफ्शन है, कॉर्ष मैं सब्जिक को लेकर कि अगर सरकारी जॉब में चाहते हैं तो बहुत सारी संस्ताय हैं जहां पर इस बर्चों को जादा से जादा डिमांड में आती है दूसरी चीज कि आपने सालरी वेतन की बात कि वेतन जादा से जादा मिले क्योंकि आर्थिक रूप से जो स्ट्रॉंग होगा इस अभी बर्तमान समय में पैसे की जो बोला जाता है जिसके पास पैसा है वो सुकी जी वन जी रहा है तो वो पैसे को लिएकर करके ऐसा मैं कहुँगा कि एक छोटे से बिजनेस का जो एकांटिंड भी होता लेखापाल उसको भी एक परेनम की बात करें तो शिक्स लैक की साली मिलती है तो बह दूसे चीज़ कि अगर टैक्सेशन की बात करें, तो टैक्सेशन अगर करता है, बिजनेस की लाइन में जाता है, कॉस्ट एकाउंटिंग में जाता है, तो इनकी सेलरी बरे अराम से 50-70,000 रुपए तक की मिलती है परमत, इस से उपर अगर वो सेलरी चाहता है, तो इसको अप की अर्णिंग जो की आप कल्पना नहीं कर सकते हैं, जितना आप काम करोगे, वो एक कमिशन बेस होता है, चाहां मिच्वल फंड हो, या सियर डिवेंचर का काम हो, इसमें आप अर्णिंग लाखों रुपए पर मन्त से उपर भी कमा सकते हैं, कॉमर्स को लेकर एक सवाल और एडमिशन की जो प्रोसेज होती है, उसमें कई इनवर्सिटीज है, जो परसेंटेज से पहले पूर्व में नहीं बताया था, कि प्रविश परकरिया में परसेंटेज की इंपोर्टेंस, इसलिए देखी जाती है, कि बच्चा किस काटेगरी के हो, और वो काटेगरी उसके एडमिशन फॉर्म में इसलिए भी लिखाया जाता है, कि बच्चे की काटेगरी को देखकर के उसके उपर इनवर्सिटी और कॉलेजिस काम करते हैं, इंडिज्वल जैसे दू परसेंटेज भी है, मेडियम अगर हिंदी है, तो हिंदी है, इंग्लिश है, तो दोनों की करते हैं, तो एडमिशन परसेंटेज का जो आपका प्रस ने है, इसलिए चेक कि जाता है, कि बच्चे के उपर कितना मेहनत करना है, और आने वाले समय में, जैसे जैसे परसेंटेज की भी इपोर्टेंस होगी, क्योंकि कई कमपनी पहले ही शॉट लिस्ट गॉर्मेंट की ह हो या प्राइवेट की हो, अगर कॉमपटिटिव एग्जामनेशन में भी बच्चा जाता है, तो पहले वो पहले ही एक ब्रेक लगा लेते हैं, कि इतने परसेंट के उपर ही हम आवेदन सुईकार करेंगे, तो परसेंटेज की इंपोर्टेंट जरूर यहां पे कामया रहत है, तो इस इस आवेदेनुन के इतने परसेंट जरूर यहां जो इस पहले भी मैंने बताया है, कि कॉस्टिंग के उपर अगर कोई कंपनी कंटूल कर लेती है तो वो अपने कंपटिशन में सक्सेज व्याती है तो यहां अपरचुनिटी बहुत जादा है जितनी भी मैनिफेक्शन यूनिट है यहां पर जहां पर जैसे अपना भारत में महारास्टा का एरिया हो या गुजरात का एरिया हो या बैंगलोर का है यहां मैनिफेक्शन यूनिट बहुत जादा है इन राजियों में कॉमर्स की स्टूरेंट की बहुत जॉब की अपरडिनिशी यहां तक की साल्टी सभी कुछ बैटर होती है तो सिय का भी कॉमर्स जो सिय रहता है उसके बारे में भी शाथ-चात्र बहुत जानना चाहते है चाथ-चात्राओं का मान रहता है सिय अखर होता क्या है सिय की पड़ाई होगी जाने की बाद क्या बन पाई है चार्टेट एकाउंडिन का कोर्स एक ऐसा कोर्स है कि जो 12 की पर एक प्रिमी टेस्ट देना पड़ता है और उसमें एक सब्जेक्ट सिर्फ थोड़ा सा कॉमर्स बेक्राउंड वाल स्टूडिन को दिक्कत आती है जो एस्टेटिक्स और मैस क क्ली करके होता अद्र जाती हैं तो उनकी जौप की अपड़िनिर्टि कि दो सो परसंड बर जाती हैं मैक्सिमम और तो चार्टेट होने के बाद कोर्स करने के बाद स्टूड एंट जॉब करना परसंड ना करके वो स्वेम का दिनस करना चाहता है क्योंकि उसमें अर्णिंग जॉब से जादा होती है टैक्शिशन को लेकर के जितना ग्यान प्राप्त होगा उतना जादा वो पैसा प्राप्त करेगा तो चाटे डिक आउडिन का कोर्स एक सीए की प्रैक्टिस के अंतरकर उसको संपन कराई जाती है तो वो निपु कोमर्स एक ऐसा सब्जेक्ट है जिसमें पैसों का लेन देन को लेकर रुपूर तरह से रखाव करती है तो यह एक जीवन यापन से रिलेटिग जितने भी विवसाइक प्रतित्सिश्टान है या जो बजट को लेकर के है या अपने घर की बजट हो या अपने पैसों की जो एक खर्च की कहानी है उसको लेकर के यहां इसकी इंपोर्टम से तो आप ने बुला कि एक अंने सब्जेक्स से कमस का सबजेक्त कैसा है तो अलग इसलिए है कि यह जीवन से जुडा हुँआ सबजेक्ट है कई ऐसे सब्जट होते है जो अपनी जीवन में प्रियोग में बह कि बनाना चाहिए तो पैंड काट जहां बनेगा वो कॉमर्स जोड़ जागा जहां भी जी एस्टी जो भी एक पर्चिस कर रहे हैं जैसे आपको जानकारी होगी कि आप खाद्य प्रदार्त है या जितने भी प्रदार्त हैं उस पर इंडारेक्ट टेक्साट के जी एस्टी बाक्तिकत जीवन में इतना प्रभाव नी डालते हैं जितना कि वर्नीजे and commerce and commerce जी से लालता है तो यह थोड़ा सब एक हिसाब से रिलेटेट होता है क्योंकि गनीट के बिना तो वह पैसे का लेंदेन नहीं कर सकता लेकिन अगर गनीट सब्जेक्ट में थोरा सा अगर स्टूरेंट वीक लगता है तो यहां घबराने की जरूवत नहीं है कॉमर्स में बहुत ज़्यादा मैट्स की कालकुलेशन नहीं होती है हिसाब किताब में जितने भी पैसों का लेंदेने उतना मुल्यांकन करना होता है कभी रेशो अनलेसिस की जाती है कभी परसेंटेज निकाली जाती है तो वो परसेंटेज बहुत ज़्यादा तकलीब दायक में है जैसे डोक सब आपने बता BHA के अ और B Sie और A इस तरह के से B.com और वह कोई कोर्से से जो commerce किया जा सकते है बी कया मार इसके लावा नहीं commerce के एक अलगए यह équ ऐसी टीम है science अलगए यह équ ऐसी बाद लाई इस टीम है तो वो तो अलग-अलग करके कोर्स का अपरजुनिटिटी को लेना चाहिए और मैंने बार बार चीजें ये बात कर रहा हूं विद्धियार्थियों के लिए कि कभी भी देख करके कि वो वेक्ति क्या कोर्स कर रहा है ऐसा नहीं करना चाहिए आपका क्या रूची है आपका क्या इंटरेस है मैंने आप को बताया है कि बहुत सारी ऑप्शन है आपके पास आज एक simple बात करेंगे जैसे बेस सी कुरस है बहुत कम लोगों को पता है कि बीएस सी एक्रिकल्चर बहुत फेमर्स है अभी चल रहा है डी एसी एक्रिकल्चर में भी करीम आट-दस ऐसे सेक्टर है एक्रिकल्चर बीह सी अ आप एक एडवाईजर के रूप में काम कर सकते हैं. हाटी कल्चर जो भारत में चल रही है, वो हाटी कल्चर में, अगर BSC हाटी कल्चर करते हैं, यह सब इस्प्रेशलाज़ाशन है. BSC के रीकल्चर की जो में एक बात करूंगा. तो ऐसे courses भी हैं जो commerce के अलाबा भी बहुत सारी चीज़े हैं और बहुत सारे option हैं यह B.E.S.C. की लाइन में साइंस में अगर देखे जाएं साइंस में अगर देखे जाएं तो आपका life science हो गई आपका industrial chemical industry हो गई जो की chemical की ऊपर research करते हैं पढ़ते हैं स्टूडेंट जो science क बच्चे होते हैं तो उसमें भी sector बहुत सारी है लाइब साइंस में अगर जाएंगे तो आपका botany geology का एक पार्ट छोड़ देंगे तो भी बहुत सारा पार्ट है इसमें स्ट्वाइल टेस्टिंग की भी एक बेवस्ता होती है स्ट्राइल साइंस जिसे काते हैं उसकी मिट वो तनाओ को के कारण जो अपने मानों सरीर पे जो दूस परभाव होता है जिसे एक साइको की बात की जाती है समाज में उसके उपचार है तो एक psychological जो clinical psychology होती है वो psychology भी कहीं कहीं बहुत आर्ट में बहुत popular है और भारत में इसे बहुत ही गलत नजरिये से देखते हैं कि ल बच्चे को यह guidance देना भी psychology में उसको अगर भ्राम हो रही है तो दूर करना psychologicalist का काम होता है इसमें दो प्रकार का है medical psychological होता है और एक social psychological होती है यह European country में बहुत तेजी से है online भी यह अपना बच्चा करके अपना व्यावसाय कर सकता है personal उसकी थ्रेपी दे सकता है तो यह भ English literature जो आपका आपका first class से लेके PG तक जाएंगे तो आपको English के courses पढ़नी है तो अगर कोई English literature लेकर के अधियन करता है specialization ले ले लेता है तो उसको job की दिककत नहीं आएगी आपकी Hindi literature एक subject है बहुत बच्चा कम रुजहान जाता है specialization कम ले रहा है समय तो Hindi literature का subject भी लेता है वो भी बच्चा first से लेकर के PG तक का को Hindi एक foundation course जो सुप्रिम कोट के guideline में है वो चीज की गई है एक environment management है तो BSC environment का कभी course specialization है वो भी कर सकता है यह सब इलाइट के courses में बहुत branches है जो कि मैं तो अभी बहुत शौर्ट में बता रहा हूं अगर बैठेंगे तो इसकी बहुत सा आदेश के अनुसार खाना है तो कंट्रोल हो सकता है तो उन्हें का course कर सकता है तो यह एलाइट का course में बहुत सारी ब्रांच है और commerce के अलावा अन course भी कर सकता है जी हमारे साथ आज चर्चा के लिए थे डॉक्टर नवल सिंग डीन है जो भावा युनिवेस्टी भौपाल के लोग्ट साब आपका बहुत बहुत धन्यवाद हमारे साथ चल्चा करने के लिए फिलालकली स्वराज के रियर में इतना है आप देखते रहे स्वराज एक्सप्रेस नमस्कार